हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम क्लास 10th PHYSICS से जो बोर्ड में एग्जाम में न्यूमेरिकल्स आते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और ये न्यूमेरिकल आपके बेस्ड होंगे Mirror Formula पर। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन आपका क्या है। ये आपका पहला क्वेश्चन है जो बेस्ड है किस पे, Mirror Formula पर। कोई वस्तु 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है। तो इसमें आपको ज्ञात क्या करना है, प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात करनी है और आवर्धन ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें फार्मूला कौन सा यूज किया जाएगा और हम इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो न्यूमेरिकल को सॉल्व करने से पहले सबसे पहला काम आपको न्यूमेरिकल क्या बोल रहा है ये समझ आना चाहिए। तो इसमें देखिए, एक वस्तु है 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने रखी गई है। तो दर्पण सूत्र क्या है सबसे पहले वो हम लिखते हैं। ये आपका पहले क्वेश्चन का सॉल्व है। तो दर्पण सूत्र क्या है आपका, दर्पण सूत्र पहले आप लिख लें। दर्पण सूत्र आपका ये कहता है one by F is equal to one by V plus one by U. इसमें कौन सी चीज़ क्या है ये हम आपको क्लियर करा देते हैं। ये है फोकस दूरी, फोकस दूरी जिसको एफ से लिखा गया है। वी क्या है, प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी। और सभी दूरियां कहाँ से मापी जाती हैं, दर्पण के ध्रुव से। तो प्रतिबिंब जितनी दूर पर बना होगा उसकी दूरी v है। और u क्या है, वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी। तो आपको पता चल गया होगा कि इसमें, इस फार्मूले में जो भी लेटर्स यूज किए गए हैं वो किस लिए यूज किए गए हैं। और दूसरी चीज़ आपको ये नोटिस करना है कि कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय साइन कन्वेंशन आपको यूज करना है। तो साइन कन्वेंशन हमने बताया है, जिसने नहीं देखा है वीडियो को PLAYLIST में जाके वीडियो उपलब्ध है, वहाँ से वो देख सकता है। तो चलिए अब देखते हैं इसमें क्या दिया है कि कोई वस्तु 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने है। अवतल दर्पण की फोकस दूरी माइनस होती है, ये आप लोगों को बताया गया है। तो अवतल दर्पण की यहाँ पे फोकस दूरी दी गई है, अवतल दर्पण की फोकस दूरी ये आपको दी गई है, यानी कि आप ये लिख लें एफ इज इक्वल टू कितना है, 15 सेंटीमीटर। लेकिन अगर आप साइन कन्वेंशन यूज यहाँ पे डायरेक्ट करते हैं तो आपके लिए फार्मूले में वैल्यू रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर हो जाएगा। अब यहाँ से कितनी दूरी पर रखी गई है ये भी आपको दिया है, यानी कि u की वैल्यू भी आपको दी गई है 30 सेंटीमीटर। बट हमने बताया कि साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग वस्तु हमेशा दर्पण से बाईं ओर रखी जाती है, इसलिए u का मान हमेशा माइनस में होता है। तो यहाँ पे माइनस थर्टी सेंटीमीटर हो जाएगा।
आपको निकालना क्या है, प्रतिबिंब की स्थिति। पहली केस आपको निकालनी है, तो आप यहाँ से v फाइंड करें और v आपको निकालना है। अब दर्पण सूत्र का जब प्रयोग करेंगे आप, तो दर्पण सूत्र से one by F is equal to one by V plus one by U से जब ये वाला फार्मूला आप यहाँ पे यूज करेंगे तो यहाँ से आपको निकालना जो है उसको एक साइड में रख लीजिए, यानी कि one by V is equal to one by F minus one by U हो जाएगा। अब यहाँ से one by V is equal to कितना हो जाएगा, वन बाई कितना, एफ की वैल्यू आपके पास है माइनस फिफ्टीन, यहाँ पे माइनस है और वन बाई यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस थर्टी, ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो one by V is equal to कितना हो जाएगा वन बाई माइनस यहाँ पे कर लीजिए fifteen plus one by thirty. LCM equal करने की बात आई, यहाँ पे अगर हम टू से अप एंड डाउन यानी कि अंश और हर में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दो से मल्टीप्लाई कर दें तो इक्वल हो जाएगा। तो one by V is equal to आपको कितना मिलेगा minus two plus one by कितना थर्टी। देखिए यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी हो जाएगा, यहाँ पे टू बना रहेगा। अब यहाँ से one by V is equal to आपको मिल जाएगा कितना माइनस वन बाई थर्टी। तो आपको अगले स्टेप में क्या मिलने वाला है, v is equal to minus thirty centimetre, यानी कि वस्तु की दूरी कितनी है v is equal to आपको पता है माइनस थर्टी आपने प्राप्त कर लिया है इतना सेंटीमीटर, और u is equal to भी आपको मिला है कितना थर्टी सेंटीमीटर। इसका मतलब ये हुआ कि जहाँ पे वस्तु रखी गई है वहीं पर उसका प्रतिबिंब बनेगा। आवर्धन इसका कैसे निकलेगा ये भी देख लेते हैं। M is equal to कितना हो जाएगा, फार्मूला आपके पास है माइनस वी बाई यू, ये फार्मूले का माइनस है, याद रखें इस चीज़ को। तो m is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस और v की वैल्यू क्या है माइनस थर्टी। अब यहाँ पे आपको u की वैल्यू पुट करनी है, u की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस थर्टी अगेन, ये माइनस से ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो m की वैल्यू आएगी कितना माइनस वन। यानी कि यहाँ पे जो प्रतिबिंब बन रहा है वो कैसा है, वस्तु के बराबर ही है, और प्रतिबिंब बराबर तो है लेकिन आवर्धन माइनस आने का मतलब ये है कि प्रतिबिंब कैसा है, वास्तविक है, वास्तविक है। और वास्तविक क्यों बनेगा, क्योंकि अवतल दर्पण से ही बना है।
यानी कि वस्तु कहाँ पे रखी गई है, एग्जैक्टली सारी केसें यहाँ से ट्रेस हो जा रही हैं। जहाँ पे वस्तु थी वहीं पे प्रतिबिंब बना, यानी कि वस्तु दर्पण के सी पर रखी गई थी, यानी कि वक्रता केंद्र पर रखी गई थी, इसलिए ऐसा कुछ इसका इमेज आपको मिलेगा। यहीं पे वस्तु रखी गई थी, यहीं पे इसका प्रतिबिंब बना। अब ये दूरी कितनी थी, 30 सेंटीमीटर, ये भी 30 सेंटीमीटर आपको मिला, ये प्रतिबिंब की दूरी। अगर वस्तु की लंबाई यक्स रही होगी तो प्रतिबिंब की लंबाई भी आपको यक्स ही मिली, क्योंकि आवर्धन आपको क्या मिल रहा है, m is equal to I by O अगर यहाँ पे यूज करेंगे यक्स के लिए तो आई की वैल्यू कितनी है, माइनस एक्स, और ओ की वैल्यू क्या है, एक्स, कैंसिल हो जाएगा तो m is equal to कितना मिलेगा, माइनस वन। अब वही चीज़ तो यहाँ पे मिली, लेकिन हमने इसको सॉल्व किससे किया, m is equal to minus V by U से, क्योंकि हमारे पास वस्तु की लंबाई और प्रतिबिंब की लंबाई नहीं थी। तो सारी चीज़ें अगर आप कॉन्सेप्ट यूज करके करेंगे तो बहुत इजी है physics, इससे ज़्यादा इजी कुछ भी नहीं है। और न्यूमेरिकल तो इसका बहुत ही आसान है, बस आप वीडियो को अंत तक देखें, सारे कॉन्सेप्ट आपके अच्छे से क्लियर होंगे, यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरह से सारी चीज़ें आप क्लियर कर सकते हैं। आवर्धन के लिए हमने स्पेशली बताया था, आवर्धन आपको देखना है पॉजिटिव है या आवर्धन निगेटिव है, इससे आप क्लियर कर सकते हैं कि प्रतिबिंब कैसा है, वास्तविक है कि आपका आभासी प्रतिबिंब बन रहा है, ये सब चीज़ें आप क्लियर कर सकते हैं। अब पॉजिटिव दर्पण अगर अवतल है तो उस केस में भी एक बार पॉजिटिव आता है आवर्धन, लेकिन तब प्रतिबिंब कैसा होता है, आभासी, और आवर्धन जो आपको मिलेगा ये, ये जब पॉजिटिव आएगा तो इसकी वैल्यू एक नहीं होगी अवतल दर्पण के लिए, एक से ज़्यादा होगी। जैसे सपोज मिल गया m is equal to plus two, तो आप तुरंत कहें कि ये पॉजिटिव वैल्यू जो आपको मिली है किसकी, आवर्धन की, ये तो अवतल दर्पण है क्योंकि ये वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बन रहा है। और उत्तल दर्पण में जब आवर्धन आपको ऐसा मिलेगा m is equal to plus one by two, तो आप ये जानेंगे कि आवर्धन पॉजिटिव हो लेकिन एक से कम हो। फिर से आप सुनिए, आवर्धन अगर पॉजिटिव होगा और एक से कम होगा तो उत्तल दर्पण वहां पे प्रयोग किया गया है, प्रतिबिंब आभासी होगा। और अगर आवर्धन पॉजिटिव है, उसकी वैल्यू एक से बड़ी है, तो अवतल दर्पण ही है, प्रतिबिंब आभासी होगा। नहीं तो बाकी पांच केसेस में आवर्धन की वैल्यू जब निगेटिव होगी तो आप बेहिचक कहिए कि वो कैसा दर्पण है, अवतल दर्पण है। तो I hope आपको इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब ये दूसरा क्वेश्चन है, 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से कोई वस्तु कितना दूरी पर रखी जाए कि उसका प्रतिबिंब दर्पण से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु की ओर ही प्राप्त हो। जिधर वस्तु रखी गई है उधर ही प्राप्त हो। 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी का अवतल दर्पण है तो F is equal to कितना है, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर आप यूज करेंगे। आपको क्या निकालना है, यू, क्योंकि आपसे कह रहा है कि कोई वस्तु कितना दूर रखी जाए, तो यू आपको निकालना है कि उसका प्रतिबिंब दर्पण से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु की ओर ही मिल रहा है। तो अगर यहाँ पे ऐसे वस्तु रखी गई है तो प्रतिबिंब भी इधर ही मिल रहा है 30 सेंटीमीटर की दूरी पर, मतलब आपको v is equal to कितना दिया है, माइनस थर्टी सेंटीमीटर। उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर ले जाएंगे और सॉल्व करके इसका कमेंट हमें ज़रूर करेंगे कि u का मान कितना आया। अगर आप u का मान निकाल लेंगे तो एक एडवांटेज यहाँ पे और आपके लिए हो जाएगा कि यम भी आप फाइंड कर सकते हैं। इसी तरह से आप आवर्धन भी निकाल के हमें ज़रूर बताइएगा कि आवर्धन कितना आएगा। ये क्वेश्चन आपके लिए है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। तो स्टूडेंट्स, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बस वीडियो को अंत तक वॉच करें, सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। बोर्ड की परीक्षा में ऐसे क्वेश्चन आप एक से डेढ़ मिनट में करके आराम से बैठेंगे। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड है। उस वस्तु की स्थिति ज्ञात करनी है, मतलब स्थिति का ये हुआ कि आपको भी ज्ञात करना है जिसको 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल दर्पण, हाईलाइट ऐसे कर लेंगे तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। तो फोकस दूरी कितना है उत्तल दर्पण का, यानी कि F is equal to plus twenty centimetre. Sign convention का आप स्टार्ट से यूज करें जिससे कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर आप साइन कन्वेंशन स्टार्ट से यूज करेंगे तो वही वैल्यू आपको पुट करनी है किसमें, फार्मूले में, और इजीली आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो उस वस्तु की स्थिति ज्ञात कीजिए जिसको 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल दर्पण के सम्मुख रखने पर वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। आभासी तो बनेगा ही क्योंकि दर्पण आपका कैसा है, उत्तल दर्पण है, लेकिन जिसकी लंबाई क्या है, वस्तु की लंबाई की आधी है। मतलब ये कि जो प्रतिबिंब बन रहा है, सपोज करिए यहाँ पे मैं आपको एक डायग्राम से समझाने का प्रयास करता हूँ कि वस्तु ये है, अगर ये x सेंटीमीटर की है तो इधर जो प्रतिबिंब मिलेगा आभासी प्रतिबिंब, ये x बाई टू होगा। ऐसा आपको दिया है कि जिसकी लंबाई वस्तु की लंबाई की आधी है। तो क्वेश्चन अच्छे से पढ़िए, कॉन्सेप्ट को हाईलाइट करिए, जो मेन पॉइंट है उसको हाईलाइट कर लीजिए और आप उस वैल्यू को फार्मूले में क्या करिए, रख दीजिए और आसानी से उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, बशर्ते कैलकुलेशन आपका दुरुस्त होना चाहिए। अब क्या हो जाएगा, तो हमारे पास F तो है, V हमें ज्ञात करना है, U की वैल्यू भी नहीं है। तो सबसे पहला काम, अगर इस फार्मूले का हम लोग यूज करते हैं तो इसमें कम से कम दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो हमें तो सिर्फ एक चीज़ पता है, फोकस दूरी, लेकिन उसके लिए हमें एक चीज़ और दे दी गई है आवर्धन निकालने के लिए, यानी कि m is equal to हम लोग जानते हैं आई बाई क्या होता है, O। और बोला है कि प्रतिबिंब जो बन रहा है वो वस्तु की लंबाई का आधा है। अगर यहाँ पे प्रतिबिंब की लंबाई एक्स बाई टू है और वस्तु की लंबाई क्या थी, x है, तो यहाँ से m की वैल्यू आपको मिल जाएगी कितनी, वन बाई टू, वो भी प्लस में। आभासी ये दोनों एक ही डायरेक्शन में बन रहे हैं साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग, तो ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव। लेकिन हम लोग जानते हैं m is equal to minus v by u भी होता है, और m is equal to हमारे पास कितना है, प्लस वन बाई टू। तो यहाँ से हम ये वैल्यू रख देंगे one by two is equal to कितना हो जाएगा, माइनस we by you. हमें निकालना क्या है, हमें सबसे पहले u की वैल्यू यहाँ से चाहिए, हमें मेन काम v पे करना है, तो u यहाँ से तो हमको मिल जाएगा, u is equal to आपका कितना हो जाएगा, माइनस टू we. देखिए यहाँ से u का मल्टीप्लाई इधर होगा और टू का मल्टीप्लाई इधर होगा। अब u की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू we. अब यहाँ से तो इस फार्मूले का यूज करके u का मान निकाला गया। यहीं पे एक चीज़ और आप नोटिस करिए, जब u, v या f, u, v या f का मान अंकों में केवल दिया होगा, अंकों में, तब आप साइन कन्वेंशन यूज करिए, साइन कन्वेंशन। नहीं तो अब आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि अगर मैं यहाँ पे u का मान कितना माइनस टू we जो हमको मिला है, माइनस फिर से करूं तो ये प्लस हो जाएगा। ये नहीं करना है आपको, क्योंकि ये आपको फार्मूले के टर्म्स में ही मिला है। जो फार्मूला था यानी कि u v के टर्म्स में जब भी वैल्यू मिलेगी तो आप साइन कन्वेंशन यूज नहीं करेंगे, आप जैसे वैल्यू मिली है वही वैल्यू उठा के इस फार्मूले में रख देंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई और इसको हमेशा के लिए आप नोटिस करके रखें, दिमाग में हमेशा रखें, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में भी आपको इस टाइप के न्यूमेरिकल मिलेंगे। तो u और v या f का मान तभी साइन कन्वेंशन लेकर यूज करना है जब वो अंकों में दिया गया होगा, केवल अंकों में, केवल अंकों में, क्योंकि अंक तो इसके साथ भी है, लेकिन केवल अंक होता, जैसे अभी u की वैल्यू यहाँ से हमको मिली होती कितनी, अगर u की वैल्यू हमको माइनस टू मिली होती तो हम यहाँ पे साइन कन्वेंशन जब लगाते तो u की वैल्यू प्लस टू हो जाती, तो हम ये वैल्यू यहाँ पे पुट करते, उसका इम्प्लीमेंटेशन हम साइन कन्वेंशन के साथ में करते, लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है। तो अब u की वैल्यू आपके पास है, f की वैल्यू आपके पास है, v आपको फाइंड करना है। तो यहाँ से one by F is equal to one by V plus one by U से अब जब इस फार्मूले का आप यूज करेंगे तो आपको निकालना क्या है, आपको v ही निकालना है। ये वैल्यू आप यहाँ पे अब रख दीजिए जो आपके पास है, यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी इज इक्वल टू कितना, one by V as it is ऐसे रखा जाएगा plus one by minus two V, क्योंकि u का मान कितना है माइनस टू वी। अब यहाँ पे अगर दो से हम लोग मल्टीप्लाई कर दें या एक स्टेप और लिखते हैं फिर करते हैं, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा वन बाई वी, और ये माइनस बीच में आ जाएगा वन बाई कितना टू वी, ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दो से अगर मल्टीप्लाई कर दूँ अप एंड डाउन तो एलसीएम इक्वल हो जाएगा, तो one by twenty is equal to कितना हो जाएगा two minus one by two V, ऐसा हो जाएगा। अब फिर कितना आपको मिलेगा, आपको मिलेगा one by two V is equal to twenty. तो यहाँ से आपको two V is equal to मिला कितना ट्वेंटी, और v is equal to आपको कितना मिल जाएगा टेन सेंटीमीटर। ये पॉजिटिव कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो वस्तु रखी गई थी उसका इधर जो प्रतिबिंब बन रहा था वस्तु की लंबाई का आधा एक्स बाई टू, वो दस सेंटीमीटर की दूरी पर दर्पण से बनेगा। अब यहाँ से अगर आप चाहें तो u भी निकाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि v की वैल्यू तो आपको मिल गई है, कितना है टेन सेंटीमीटर, तो u कितना हो जाएगा देखिए यहाँ पे रख देंगे, u is equal to कितना माइनस टू इंटू टेन, तो ये हो जाएगा u is equal to minus twenty centimetre. मतलब ये कि ये दूरी यहाँ से कितनी है ट्वेंटी सेंटीमीटर की है। तो उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। अगर यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें, हम उस स्टेप को और बताने का समझाने का प्रयास करेंगे। ये दूसरा क्वेश्चन है इसी टाइप का, ये क्वेश्चन आपको करना है। क्या है 2.5 मीटर फोकस दूरी के उत्तल दर्पण, यहाँ भी उत्तल दर्पण है, फोकस दूरी इसकी 2.5 मीटर है, कि आगे कोई व्यक्ति कितनी दूरी पर खड़ा हो जिससे उसकी आधी ऊंचाई का प्रतिबिंब दर्पण द्वारा बन सके। एक चीज़ न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय आपको ध्यान देना है कि जो यूनिट्स यूज की जाती हैं, ये जैसे यहाँ पे मीटर है, यहाँ पे सेंटीमीटर है, तो फार्मूले में जब उनका इम्प्लीमेंटेशन करें तो सारी यूनिट्स एक ही सिस्टम में होनी चाहिए, या तो सेंटीमीटर या तो मीटर या तो मिलीमीटर, सब एक ही में होगा तभी आंसर आपका सही आएगा। तो अगर आप इसको सेंटीमीटर में करना चाहेंगे, क्योंकि हमने सेंटीमीटर में ही आपको बताया है, तो सेंटीमीटर में करेंगे तो आप यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको मिलेगा दो सौ पचास सेंटीमीटर। लेकिन अगर आप मीटर में ही करना चाहते हैं तो मीटर में ही 2.5 मीटर एफ का मान लेके कर सकते हैं, प्लस 2.5 मीटर हो जाएगा ये एफ का मान। और यहाँ पे आवर्धन के लिए कोई यूनिट आएगी नहीं, हमने आपको बता दिया है। जब हम आपको आवर्धन बता रहे थे तो उस समय हमने बताया था कि आवर्धन की कोई यूनिट नहीं होती है। तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करके और इसके पहले जो हमने बताया उसको सॉल्व करके कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगर कहीं डाउट है तो हम उसको दूर करेंगे। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को जब पूरा अंत तक देखेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे और एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड करके आएंगे, ये मैं उम्मीद करता हूँ। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भी अपने दोस्तों से बोलें कि इस चैनल के साथ जुड़ें और इसे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।